तो ऐसा होता है कि घर में लाइट चली गई है तो मैं कैंडल लेकर फ्यूज के लिए जो इलेक्रिशन आया है तो उन्हें कैची चाहिए होती है तो मैं ढूंडने निकलती हूँ तो मेरे खाल से उन्हें ने बोला कि मैं रक्षम भीया की पार्टी में नहीं आना चाहती है तो उन्होंने पहली बार ऐसे ना कहा कि नहीं तुम्हें आना पड़ेगा और यह वो करके और फिर मेरे हाथ पर मोम गिर जाती है तो बहुत से बहुत से इंसिटिव हो जाते हैं आपको देखने में जादा मजा हैगा मैं बता नहीं पाऊंगे उतने अच्छे से लेकिन पहली बार उनके साइट से बहुत क्लिरली ऐसे कुछ प्यार दिखा है जिसका आप लोगों को इंतजार था तो आप लोगों को यह मोमेंट देखकर बहुत अच्छा लगेगा अरे आप लोगों को बोल रहे हो तो मुझे भी रेलाइस हो रहा है कि जब ससुराल आते तो उनका मूड अलग हो जाता है तो हाँ शायद हमें घर बदल देना चाहिए शायद हमें उन्हें घर जमाई बना लेना चाहिए तो आप लोग क्या कीजिए कि आप लोग कॉमेंट करेंगी कि इन्हें घर जमाई बनाए चाहिए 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 प्रिसाद में कुछ दिक्कत हो गई है मानव बना रहे हैं तो ऐसे ही फिर वो बना के आ जाते तो बात होती है तो मैं उन्हें बताती हूं कि इसकी जो इतनी अच्छी कंडिशन है वो भी मिस्टर दाल्मिया क कि इसे ठीक किया था तो इसना बोला बिगाड़ा किसने था उन्हें इसे बिगाड़ा भी था तो फिर वो फिर से मिस्टर दाल्मिया को लेकर कुछ कहा देता है तो हमारी अन्बन हो जाती है लेकिन फिर मुद्दा यही है कि मैं अभी भी उनके प्यार में हूं और मुझे अभी भी वह यादे हैं। मैं अभी भी वह घल याद कर रहरी हूं जैसे मानव आज मेरे लिए कौफी बना रहा है वैसरै कि मैंने बहुत पहले उनके लिए चाए बनाई थी इसी तरह से जब पारिष हो रही थी तो वह पल याद आजाता है और ये याद आ जाता है कि मतलब जब वो मानव बोलता है कि मुझे कुछ पल्चुराने है तुम्हारी बिजी लाइफ से तो मैं ये सोच रहे हूँ कि मुझे मिस्टर दानमिया की लाइफ से कुछ पल्चुराने है तो हम दोनों अलग-अलग लोगों के बारे में सोच रहे हैं और बहुत ही प्यारा सीन है हाई मेरा नाम है सम्रिदी शुकला और आप हमें देख रहे हैं ग्लिटर और ट्लैमर बार थांक्यू